नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में ओपो रिनो 6 प्रो 5G दिवाली एडिशन वर्सस वन प्लस नौड टू पाक मैन एडिशन का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो रीनो 6 प्रो 5 जी दिवाली अडिशन में 6.3 इंच जबकी नौड टू पाक मैन में 6.26 इंच की लेंथ मिलती है जोकी रीनो 6 प्रो 5 जी दिवाली अडिशन से कम है Width की बात करें तो Reno6 Pro 5G Diwali Edition में 2.88 इंच जबकी 9 2 Pac-Man में 2.89 इंच की Width मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं weight की तो Reno6 Pro 5G Diwali Edition में 177 ग्राम्स जबकी 9 2 Pac-Man में 189 ग्राम्स का weight देखने को मिलता है जो की Reno6 Pro 5G Diwali Edition से ज्यादा है तो चलिए अब हम display को compare करते है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Reno6 Pro 5G Diwali Edition में AMOLED जबकी 9 2 Pac-Man में Fluid AMOLED की डिस्प्ले मिलती है aspect ratio दोनों फोन में सेम ही दीस रेशियो नौ मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Reno6 Pro 5G Diwali Edition में 6.55 inches जबकी 9 2 Pac-Man में 6.43 inches मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio Reno6 Pro 5G Diwali Edition में 88.56 जबकी 9 2 Pac-Man में 85.59 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Reno6 Pro 5G Diwali Edition में 402 पिकसेल प्रती इंच जबकी 9 2 Pac-Man में 409 पिकसेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाए की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Reno 6 Pro 5G दिवाली अदिशन में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसक में की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, माक्रो कैमरा और आखिर में मोनो कैमरा देखने को मिलता है और 9-2 Pac-Man की बात करें तो इसमें भी हमें चार्ट कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, मोनो कैमरा देखने को मिलता है बात करें वीडियो कैमरा की तो, Trino 6 Pro 5G Diwali Edition में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और 9-2 Pac-Man की बात करें तो उसमें 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्राइमरा यानी की सेलफी केमरा की तो दोनो फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 8 डिफरेंट फीचर्स मिलते है आहीए अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की Information देखते हैं हार्डवेर में सबसे पहेले बात करें, CPU की तो दोनों फोन में सेम ही, 6 नैनोमीटर है, GPU दोनों फोन में सेम ही, Mali G77 MC9 देखने को मिलता है, जिपसेट दोनों फोन में सेम ही, Mediatek Dimensity 1200 MP 6893 मिलता है, बात करें RAM की तो, Trino 6 Pro 5G दिवाली अडिशन में 12 GB की रेम मिलती है, जबकि Nord 2 Pac-Man में 3 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 6 GB, 8 GB, 12 GB रेम मिल जाती है, बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो, Trino 6 Pro 5G दिवाली अडिशन में 256 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि Nord 2 Pac-Man में 3 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB, 128 GB, 256 GB स्टोरेज मिल जाती है, Expandable Memory दोनों फोन में नहीं है, Operating System दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है, बैटरी की बात करें तो दोनों फोन में 4500 mAh देखने को मिलती है, अई अब Main Feature को देखते हैं, Colors की बात करें तो, Trino 6 Pro 5G दिवाली अडिशन में एक Colors जबकि Nord 2 Pac-Man में 3 Colors आप्शन मिलते हैं, सब इंफोमेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Trino 6 Pro 5G दिवाली अडिशन में एक ही वेरियंट देखने को मिलता है, जो की 12 GB RAM 256 GB Storage के साथ 41,990 रूपीज में मिल जाता है, वही अगर बात करें Nord 2 Pac-Man की तो उसमें 3 वेरियंट देखने को मिलते हैं, जो की 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 27,990 रूपीज, 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 29,990 रूपीज, 12 GB RAM 256 GB Storage के साथ 37,990 रूपीज में मिलते हैं, दोस्तों अब बात करते हैं, प्रांजन कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो, दोनों फोन में 5, फाइदे और 2, नुकसान देखने को मिलता है, फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो, डिस्प्ले में नौर 2 पाक मैन आगे है, में कैमरा में Reno6 Pro 5G Diwali Edition आगे है, फ्रन्ट सेलफी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, परफॉमंस में दोनों फोन सेम ही है, दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं, पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें, Xiaomi Redmi Note 10 Pro है जो की 18,999 रुपे में मिलता है, दुसरा Xiaomi Redmi Note 10 Pro Max है जो की 21,999 रुपे में मिलता है, तीसरा Xiaomi Redmi 9 Power है जो की 13,499 रुपे में मिलता है, और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Vivo Y725G है, जो कि 20,990 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना